बॉल पेन का उपयोग तो सभी लोग करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा, पेन के ढक्कन में यानी कैप में एक छोटा सा छेद होता है। सवाल यह है कि पेन के कैप में यह छोटा सा छेद क्यों किया जाता है? चलिए मैं आपको इसके पीछे का कारण बता देता हूँ। अक्सर बच्चे हो या बड़े, जब भी काम करते हैं या लिखते समय पेन के ढक्कन को मुंह में डाल लेते हैं और कभी-कभी उसे गलती से निगल भी लेते हैं। ऐसी स्थिति में ढक्कन अंदर जाकर सांस नली में फंस जाती है। पेन के ढक्कन में अच्छी चीज़ यह है कि ढक्कन में छेद होने पर उससे सांस का प्रवाह होता रहता है और सांस रुक नहीं पाती है। अगर यह छेद न हो तो ढक्कन के गले में फंसने से किसी की मौत भी हो सकती है। इसी वजह से पेन कंपनियां बॉल पेन के ढक्कन में छेद कर देती है ताकि ये गले में फंसने के बाद भी सांस का प्रवाह ना रोक सके। एक रिसर्च के मुताबिक अमेरिका में हर साल इसी के चलते 100 बच्चों की मौत हो जाती है। इसी को ध्यान में रखते हुए कंपनियां बॉल पेन के ढक्कन में छेद करते हैं। आशा करता हूं कि अब आप कंफ्यूज नहीं होंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।